दोस्तों आज से तीन दिन पहले मैंने railway NTPC के रिगार्डिंग में लेटेस्ट फॉर्म फिलिंग डेटा के बारे में एक सेपरेटेड वीडियो बना करके आपको जानकारी दिया था। उसमें काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे थे जो कि ये कमेंट कर रहे थे कि सर ये बताइए railway NTPC की जो पिछली बार भर्ती आई थी 2019 में उसका प्रीवियस ईयर कट ऑफ जो है कितना गया था, अलग अलग rrb जोन का कैटेगरी वाइज कट ऑफ जो है कितना गया था, उसके ऊपर एक सेपरेटेड वीडियो बना करके आप जानकारी दीजिए। उसके अलावा दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको लेटेस्ट फॉर्म फिलिंग डेटा के बारे में जानकारी दूंगा। पर सीट कंपटीशन किस rrb जोन से ज़्यादा रहेगा, कहां पर कम रहेगा, कौन सा सेफ जोन रहेगा, कौन सा डेंजर जोन के अंतर्गत में कंसीडर किया जाएगा, उसके बारे में भी मैं आपको जानकारी दूंगा। और ये जो लेटेस्ट फॉर्म फिलिंग डेटा के बारे में मैं आपको बता रहा हूं, ये 12 अक्टूबर रात 8 बजे तक का डेटा मैं आपको बता रहा हूं, जो कि अलग अलग rrb जोन से निकल करके आया है। देखिए काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे हैं ना जो कि ये भी जानना चाहते हैं कि सर ये जो डेटा आप बता रहे हो इसका सोर्स क्या है, मतलब किस बेसिस पर आप ये डेटा जो है सारा बता रहे हो, क्योंकि अभी आरटीआई का कोई भी डेटा नहीं आया है। जी हाँ दोस्तों, अभी आरटीआई का कोई भी डेटा नहीं आया है और railway NTPC का जब आवेदन की अंतिम तिथि पूरी तरीके से समाप्त हो जाएगा तब आरटीआई का डेटा आएगा और एग्जैक्ट पता चलेगा कि किस rrb जोन में कुल कितने फार्म भरे गए हैं। ये जो डेटा मैं आपको बता रहा हूं ये इंटरनेट कैफे के माध्यम से जो मुझे डेटा मिला है, उसके अलावा जितने कैंडिडेट railway NTPC की भर्ती में फॉर्म को अप्लाई किया है ना, उनसे जब मैंने बात किया तब जाकर के मुझे ये डेटा मिला है, उसी के आधार पर ये सारी जानकारी मैं आपको दे रहा हूं। और देखिए ये अंडर ग्रेजुएट लेवल यानी कि ट्वेल्थ पास पर जो भर्ती आई हुई है जिसमें कि 3445 पदों पर वैकेंसी आई हुई है ना, तो उसके रिगार्डिंग में मैं आपको ये जानकारी दे रहा हूं, जिसका कि लास्ट डेट की अगर मैं बात करूंगा तो 27 अक्टूबर 2024 है। उसके रिगार्डिंग में ये सारी जानकारी मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल होने वाला है, वीडियो को आप सभी लोग बिल्कुल अंत तक वॉच कीजिएगा। और चैनल पर अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं इलाहाबाद rrb जोन की अगर मैं बात करूंगा, जो कि अब प्रयागराज rrb जोन बन चुका है, उसका प्रीवियस ईयर 2019 का कट ऑफ की अगर मैं बात करूंगा तो अनरिजर्व कैटेगरी का जो पिछली बार कट ऑफ गया था वो 81 गया था। उसके अलावा ओबीसी कैंडिडेट का जो कट ऑफ गया था वो 77.33 गया था। वहीं पर एससी कैटेगरी की अगर मैं बात करूंगा तो 70 नंबर गया था और एसटी कैटेगरी का 64.33 नंबर जो है यहाँ का कट ऑफ गया था। देखिए पिछली बार की अगर मैं बात करूंगा ना तो जो प्रयागराज जोन है ये पूरी तरीके से डेंजर जोन के अंतर्गत में कंसीडर किया जाता था, क्योंकि यहाँ पर कट ऑफ जो है काफी ज्यादा गया है। और देखिए इस बार की भी अगर मैं बात करूंगा ना तो ये जो प्रयागराज जोन है यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसी जो है तीन सौ नवासी है, जिसमें कि अभी तक के डेटा के अनुसार अंठानवे हजार चार सौ छप्पन कैंडिडेट ने यहां से फॉर्म को अप्लाई कर दिया है। पर सीट कंपटीशन अगर आप निकालोगे तो दो सौ तिरपन निकल करके आएगा, मतलब कि एक सीट हासिल करने के लिए आपको दो सौ तिरपन कैंडिडेट को पछाड़ना पड़ेगा, तब जाकर के आप एक सीट हासिल कर सकते हो। और दोस्तों जैसे जैसे समय बढ़ रहा है ना, railway की वैकेंसी में क्या होता है कि आवेदन की अंतिम तिथि में जब दो से तीन दिन का समय बचता है तो रिकॉर्ड तोड़ मात्रा में बच्चे फॉर्म को अप्लाई करते हैं। तो ये डेटा जो है आगे चल करके पूरी तरीके से बदल जाएगा। और ये जो आप परफेक्ट कंपटीशन जो दो सौ तिरपन देख रहे हो ना, ये चार सौ, साढ़े चार सौ या फिर हो सकता है कि पाँच सौ प्लस भी आपको देखने को मिल जाएगा। इसलिए rrb जोन प्रयागराज की अगर मैं बात करूंगा तो ये पूरी तरीके से डेंजर जोन के अंतर्गत में कंसीडर किया जाता है, क्योंकि आप सभी लोग को मालूम है कि पूरी तरीके से ये कोचिंग का हब है, एजुकेशनल हब है, और यही रीजन है कि दोस्तों ये पूरी तरीके से डेंजर जोन के अंतर्गत में कंसीडर किया जाता है। rrb जोन भोपाल की अगर मैं बात करूंगा तो प्रीवियस ईयर कट ऑफ में देखिए अनरिजर्व कैटेगरी वालों का जो कट ऑफ गया था वो 73 नंबर गया था। वहीं पर ओबीसी की बात करूंगा तो 68, एससी में 58.33, एसटी में 49 नंबर का जो है कट ऑफ गया था rrb जोन भोपाल से। और देखिए इस बार की अगर मैं बात करूंगा तो नंबर ऑफ वैकेंसी जो है एक सौ बावन है, सॉरी एक सौ बावन नहीं अट्ठावन वैकेंसी है, जिसके लिए कि दस हजार एक सौ अट्ठारह कैंडिडेट ने फॉर्म को अप्लाई किया है। और यहाँ पर परफेक्ट कंपटीशन अगर आप निकालोगे भोपाल rrb जोन से तो एक सौ चौहत्तर जो है निकल करके आएगा। तो अभी तक का अगर देखा जाए ना तो भोपाल जो है, भोपाल जोन सेफ जोन के अंतर्गत में इसे कंसीडर किया जा सकता है। अगर आप लोग ये सोच रहे हो कि आप जो है कहां से फॉर्म को अप्लाई करोगे तो भोपाल जोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है। और ग्रेजुएशन लेवल पर जो भर्ती आई हुई है आठ हज़ार चार सौ समथिंग पोस्ट पर, इसका अगर सारा डाटा चाहते हो तो एक बार कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। अगली बार नेक्स्ट वीडियो जब मैं बनाऊंगा तो ग्रेजुएशन लेवल के सेपरेटेड वीडियो बना करके आपको जानकारी दूंगा, ठीक है ना। देखिए rrb जोन बिलासपुर की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो पिछली बार पूरी तरीके से डेंजर जोन के अंतर्गत में इसे कंसीडर किया जाता था, क्योंकि देखिए कट ऑफ पिछली बार का बहुत ज्यादा गया था। यूआर कैंडिडेट के कट ऑफ की अगर मैं बात करूंगा 81.34 कट ऑफ यहाँ का गया था। उसके अलावा ओबीसी की मैं बात करूंगा तो 78.31 नंबर का यहाँ पर कट ऑफ गया था। वहीं पर एससी की अगर मैं बात करूंगा तो 67.89 और एसटी में 60.16 का कट ऑफ जो है पिछली बार गया था। देखिए बिलासपुर एक ऐसा rrb जोन है ना जहां पर बच्चे सबसे ज्यादा फॉर्म को अप्लाई करते हैं और यही रीजन है कि यहाँ पर कंपटीशन जो है बहुत ज्यादा रहता है। देखिए यहाँ पर नंबर ऑफ टोटल सीटों की अगर मैं बात करूंगा तो एक सौ बावन सीटों पर यह वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें कि अभी तक के डेटा के अनुसार तिरपन हजार दो सौ अट्ठावन कैंडिडेट ने यहां से फॉर्म को अप्लाई किया है। परफेक्ट कंपटीशन अगर आप निकालोगे बिलासपुर rrb जोन से तो ये निकल करके आएगा तीन सौ पचास, यानी कि एक सीट को हासिल करने के लिए तीन सौ पचास कैंडिडेट को पछाड़ना पड़ेगा, तब जाकर के आप यहां से एक सीट हासिल कर सकते हो। उसके अलावा गुवाहाटी rrb जोन की अगर मैं बात करूंगा तो ये पूरी तरीके से सेफ जोन के अंतर्गत में कंसीडर किया जाता है। पिछली बार भी यहाँ का कट ऑफ कम गया था और इस बार की अगर मैं बात करूंगा ना तो इस बार भी यहाँ का कट ऑफ जो है कम देखने को मिलेगा। गुवाहाटी rrb जोन की अगर मैं बात करूंगा तो यूआर कैंडिडेट का जो कट ऑफ गया था वो 66.44 नंबर गया था। उसके अलावा ओबीसी की मैं बात करूंगा तो 57.11 नंबर गया था। उसके अलावा एससी में 52.53, एसटी में 52.91 का यहां पर कट ऑफ जो है पिछली बार देखने को मिला था। दो हज़ार उन्नीस की वैकेंसी में सीबीटी टू का कट ऑफ मैं आपको बता रहा हूं जो कि आउट ऑफ 120 में से है, ठीक है ना। उसके अलावा टोटल पोस्ट की अगर मैं बात करूंगा तो इस बार ये जो भर्ती आई हुई है railway NTPC की, इस बार गुवाहाटी rrb जोन से 175 फीटों पर यह वैकेंसी आई हुई है, जिसमें कि अभी तक के डेटा के अनुसार छब्बीस हज़ार पचहत्तर कैंडिडेट ने जो है यहाँ से फॉर्म को अप्लाई किया है। गुवाहाटी rrb जोन की अगर मैं बात करूंगा तो परफेक्ट कंपटीशन यहाँ पर 149 निकल करके आ रहा है। तो अगर आप सभी लोग अभी तक फॉर्म को अप्लाई नहीं किए हो तो आप सभी लोग गुवाहाटी rrb जोन से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि ये पूरी तरीके से सेफ जोन के अंतर्गत में कंसीडर किया जाता है। rrb जोन मुंबई की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो पिछली बार देखिए यहाँ का जो कट ऑफ है वो बहुत ज़्यादा नहीं गया था, लेकिन बहुत कम भी नहीं गया था, इजी टू मॉडरेट यहाँ का कट ऑफ गया था। यूआर कैंडिडेट का जो कट ऑफ है 74.66 नंबर गया था। उसके अलावा ओबीसी की मैं बात करूंगा तो 71.26, एससी में 65.21 और एसटी में 60.25 यहाँ का कट ऑफ गया था। और इस बार की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो 699 पोस्ट पर यह वैकेंसी आई हुई है मुंबई rrb जोन से, और अभी तक के डेटा के अनुसार यहाँ पर रिकॉर्ड तोड़ मात्रा में फॉर्म अप्लाई किए गए हैं, मतलब कि एक लाख अड़तीस हजार तीन सौ दस कैंडिडेट ने अभी तक डेटा के अनुसार जो है यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई किया है। परफेक्ट कंपटीशन अगर आप निकालोगे मुंबई rrb जोन से तो एक सौ संतानवे निकल करके आएगा। उसके अलावा मालदा rrb जोन की अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पर पिछली बार का जो कट ऑफ गया था यूआर कैंडिडेट का वो ज्यादा गया था, 80 नंबर यहाँ का जो है कट ऑफ गया था। वहीं पर ओबीसी का 76.66, एससी में 67.33 और एसटी में यहाँ पर 57.33 नंबर का यहाँ पर कट ऑफ पिछली बार गया था। और देखिए इस बार की अगर मैं बात करूंगा तो मालदा rrb जोन में नंबर ऑफ वैकेंसी की संख्या जो है बहुत कम है, यानी कि नंबर ऑफ टोटल सीटें मात्र 12 है, और यही रीजन है कि काफी कम कैंडिडेट यहां से इंटरेस्ट ले रहे हैं। मात्र यहां पर 2248 कैंडिडेट ने मालदा rrb जोन से फॉर्म को अप्लाई किया है। यहां पर परफेक्ट कंपटीशन अगर आप निकालोगे तो 187 निकल करके आएगा। देखिए दोस्तों मालदा rrb जो जोन है ना वो एससी एसटी कैटेगरी वालों के लिए सबसे बेहतर है, क्योंकि इनका जो कट ऑफ है ना इस rrb जोन से काफी कम जाता है। वहीं पर गोरखपुर rrb जोन की अगर मैं बात करूंगा तो पिछली बार का जो कट ऑफ है वो अनरिजर्व कैटेगरी का 77.43 गया था। वहीं पर ओबीसी की मैं बात करूंगा तो 69.01, एससी में 56.63 और एसटी में 47.63 जो है यहाँ का कट ऑफ गया था। इस बार की अगर मैं बात करूंगा तो गोरखपुर rrb जोन में 120 नंबर ऑफ टोटल सीटों पर वैकेंसी आई हुई है, जिसके लिए कि सैंतीस हजार दो सौ बहत्तर कैंडिडेट ने फॉर्म को अप्लाई किया है। परफेक्ट कंपटीशन अगर आप निकालोगे तो 310 निकल करके आ रहा है। कहने का मतलब यह है कि गोरखपुर rrb जोन भी पूरी तरीके से डेंजर जोन के अंतर्गत में कंसीडर किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर परफेक्ट कंपटीशन आप सभी लोग देख रहे हो कितना ज्यादा निकल करके आ रहा है। अहमदाबाद rrb जोन की अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पर पिछली बार जो कट ऑफ गया था 2019 में सीबीटी 2 का अनरिजर्व कैटेगरी का 75.33 नंबर का गया था। वहीं पर ओबीसी का 70 नंबर, एससी में 63.66 और एसटी में 59 नंबर का कट ऑफ गया था। इस बार की अगर मैं बात करूंगा तो अहमदाबाद rrb जोन में 210 नंबर ऑफ टोटल सीटों पर वैकेंसी आई हुई है, जिसके लिए कि 40,210 कैंडिडेट ने यहाँ से फॉर्म को अप्लाई किया है। इसलिए यहाँ से ज़्यादा लोग फॉर्म को अप्लाई करते हैं क्योंकि यहाँ का जो कट ऑफ है ना वो काफ़ी कम देखने को मिलता है। देखिए परफेक्ट कंपटीशन की अगर मैं बात करूंगा तो अहमदाबाद rrb जोन में 191 का यहाँ पर परफेक्ट कंपटीशन आपको देखने को मिलेगा। वहीं पर सिकंदराबाद की अगर मैं बात करूंगा तो पिछली बार भी ये डेंजर जोन के अंतर्गत में कंसीडर किया जाता था और इस बार की भी अगर मैं बात करूंगा ना तो यहाँ का कट ऑफ आपको ज्यादा देखने को मिलेगा। देखिए यूआर कैंडिडेट का जो कट ऑफ गया था वो 86 नंबर गया था, वहीं पर ओबीसी का 84.03, एससी में 74.66 और एसटी में 70.68 नंबर का यहाँ पर कट ऑफ गया था। इस बार नंबर ऑफ वैकेंसीज की अगर मैं बात करूंगा तो 89 पदों पर यह वैकेंसी निकल करके आई हुई है सिकंदराबाद rrb जोन में, जो कि अभी तक के डेटा के अनुसार छब्बीस हजार छह सौ साठ कैंडिडेट ने यहाँ से फॉर्म को अप्लाई किया और परफेक्ट कंपटीशन अगर आप निकालोगे ना तो तकरीबन 300 के आसपास निकल करके आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, 290 परफेक्ट कंपटीशन अभी आपको देखने को मिलेगा, यानी कि एक सीट हासिल करने के लिए 299 कैंडिडेट को आपको पछाड़ना पड़ेगा। तो ये पूरी तरीके से जो है डेंजर जोन के अंतर्गत में इसे कंसीडर कर सकते हैं। उसके अलावा पटना rrb जोन की अगर मैं बात करूंगा तो दोस्तों ये भी पूरी तरीके से देखिए डेंजर जोन के अंतर्गत में कंसीडर किया जाता है, क्योंकि पटना आप सभी लोग को मालूम है बिहार के जितने भी ज्यादातर कैंडिडेट हैं वो पटना rrb जोन से फॉर्म को अप्लाई करते हैं। उनको ये लगता है कि मैं अपने घर के नज़दीक में ही रह करके ड्यूटी करूंगा, मुझे ज़्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं है। और यही रीजन है कि काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बच्चे यहाँ से फॉर्म को अप्लाई करते हैं। यहाँ के पिछले बार की कट ऑफ की अगर मैं बात करूंगा तो यूआर कैंडिडेट का 80.33 नंबर का कट ऑफ गया था, वहीं पर ओबीसी में 77, एससी में seven, sixty two point three three, ST में 64 नंबर का यहाँ पर कट ऑफ गया था। इस बार की अगर मैं बात करूंगा तो वैकेंसी की संख्या बहुत कम है, नंबर ऑफ टोटल वैकेंसी मात्र 16 है पटना rrb जोन में। अभी तक के डेटा के अनुसार 3046 कैंडिडेट ने पटना rrb जोन से फॉर्म को अप्लाई किया और परफेक्ट कंपटीशन अगर आप निकालोगे तो 190 निकल करके आएगा, यानी कि 190 बच्चों को यहाँ पर पिछाड़ना पड़ेगा। मुजफ्फरपुर rrb जोन की अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पर पिछली बार का जो कट ऑफ गया था वो 80.67 नंबर गया था यूआर कैंडिडेट का, ओबीसी का 75.29, एससी का 62.18 और एसटी का यहाँ पर 59.15 का कट ऑफ जो है पिछली बार railway NTPC की भर्ती में आपको ये कट ऑफ देखने को मिले था, मिला था। इस बार की अगर मैं बात करूंगा तो नंबर ऑफ वैकेंसी मुजफ्फरपुर से कितना है तो 68 है और अभी तक के डेटा के अनुसार दस हजार आठ सौ बासठ कैंडिडेट ने फॉर्म को यहाँ से फिल किया है। परफेक्ट कंपटीशन अगर आप निकालोगे ना तो 159 जो है निकल करके आएगा। कोलकाता rrb जोन की अगर मैं बात करूंगा तो ये पूरी तरीके से देखिए सेफ जोन के अंतर्गत में इसे कंसीडर किया जाता है। पिछली बार का जो कट ऑफ गया था यूआर कैंडिडेट का 77.93 का 98 का कट ऑफ गया था, ओबीसी का 73.94, एससी का 66.44 और एसटी में 59.15 का कट ऑफ यहां पर देखने को मिला था। देखिए इस बार अगर मैं बात करूंगा कोलकाता rrb जोन में तो नंबर ऑफ वैकेंसी बहुत ही अच्छा है, मतलब कि चार सौ बावन पदों पर यह वैकेंसी आई हुई है कोलकाता rrb जोन में, जिसके लिए कि नब्बे हजार चार सौ उनतीस कैंडिडेट ने अभी तक के डेटा के अनुसार फॉर्म को यहाँ से फिल कर दिया है। परफेक्ट कंपटीशन अगर आप निकालोगे तो 200 निकल करके आएगा। तो देखिए कोलकाता जोन की अगर मैं बात करूंगा तो इस बार जो है इसे ना ही आप सेफ जोन कर सकते हो और ना ही ज़्यादा रेड जोन के अंतर्गत में इसे कंसीडर किया जा सकता है। ये इजी टू मॉडरेट के अंतर्गत में इसे रख सकते हो। लेकिन आने वाले टाइम पर क्या होगा कि इसमें फॉर्म फिल करने वालों की संख्या जो है वो लगातार बढ़ती जाएगी। देखिए दोस्तों, अगर अभी आपने railway NTPC की इस भर्ती में फॉर्म को अप्लाई किया है ना, तो किस rrb जोन से आपने फॉर्म को अप्लाई किया है एक बार आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा, जिससे कि लेटेस्ट डेटा के बारे में जानकारी मिल पाती है। आइए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए बैंगलोर rrb जोन की अगर मैं बात करूंगा तो ये जो है पूरी तरीके से डेंजर जोन के अंतर्गत में कंसीडर किया जाता है। पिछली बार का कट ऑफ बेंगलुरु जोन से काफ़ी ज़्यादा गया था। देखिए यूआर कैंडिडेट की अगर मैं बात करूंगा तो 83.36 नंबर का कट ऑफ गया था। ओबीसी में भी 80.33 नंबर का कट ऑफ गया था। एससी की अगर मैं बात करूंगा तो 73.27 और एसटी में 69.24 का कट ऑफ जो है पिछली बार गया था। इस बार की अगर मैं बात करूंगा तो 60 पदों पर यह भर्ती आई हुई है बेंगलोर rrb जोन से, लेकिन अभी तक के डेटा के अनुसार 16,300 से ज़्यादा कैंडिडेट यहाँ से फॉर्म को अप्लाई कर चुके हैं। परफेक्ट कंपटीशन 271 निकल करके आएगा। वहीं पर अजमेर जोन की अगर मैं बात करूंगा तो पिछली बार का जो कट ऑफ है वो 78.33 नंबर का कट ऑफ गया था यूआर कैंडिडेट का। ओबीसी का 74.33 का कट ऑफ गया था। वहीं पर एससी कैटेगरी की मैं बात करूंगा तो 74 और एसटी में 70 सॉरी 64.33 का कट ऑफ गया था। इस बार की अगर मैं बात करूंगा तो प्रेजेंट टोटल वैकेंसी जो है 71 है अजमेर rrb जोन से, और अभी तक के डेटा के अनुसार 17,632 कैंडिडेट ने यहां से फॉर्म को फिल किया है। परफेक्ट कंपटीशन अगर आप निकालोगे तो 248 देखने को मिलेगा। वहीं पर चेन्नई rrb जोन की अगर मैं बात करूंगा ना तो देखिए ये पूरी तरीके से सेफ जोन के अंतर्गत में कंसीडर किया जाता है। अगर आपको फिल करना है फॉर्म को तो आप गुवाहाटी से फिल कर सकते हो, चेन्नई rrb जोन से फॉर्म को फिल कर सकते हो। उसके अलावा आप भोपाल से भी यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। ये सारे के सारे जोन ऐसे हैं ना जो कि पूरी तरीके से सेफ जोन के अंतर्गत में कंसीडर किया जाता है। तो चेन्नई की अगर मैं बात करूंगा तो पिछली बार का जो कट ऑफ है वो काफ़ी कम गया था। यूआर कैंडिडेट का जो कट ऑफ है वो 65.33 नंबर का कट ऑफ गया था। वहीं पर ओबीसी में 52 नंबर का कट ऑफ गया था, एससी में 53.67 का कट ऑफ गया था और एसटी में 49 का कट ऑफ गया था। आप सभी लोग खुद देख सकते हो कि पिछली बार का जो कट ऑफ है वो कितना कम गया था। और अगर आपको इस डेटा पर डाउट है, कंफ्यूजन है, तो एक बार आप सभी लोग गूगल करके भी ये डेटा देख सकते हो कि पिछली बार का जो कट ऑफ है अलग अलग rrb जोन का कितना गया था, कितना कम गया था, किस rrb जोन का ज़्यादा गया था, वो आप सभी लोग देख सकते हो। देखिए इस बार की अगर मैं बात करूंगा तो चेन्नई rrb जोन में एक सौ चौरानवे पोस्ट है, जिसके लिए कि 20,180 कैंडिडेट ने यहाँ से फॉर्म को अप्लाई किया है। परफेक्ट कंपटीशन बहुत कम है, पर फीट कंपटीशन यहाँ पर निकल करके आ रहा है और इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि ये पूरी तरीके से सेफ जोन के अंतर्गत में चेन्नई rrb जोन आता है। चंडीगढ़ rrb जोन की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो देखिए ये हाई कट ऑफ स्टेट है, यहाँ का कट ऑफ जो है ज़्यादा जाता है और यही रीजन है कि इसे डेंजर जोन के अंतर्गत हम लोग इसे कंसीडर कर सकते हैं। जनरल कैंडिडेट का जो कट ऑफ गया था 79.66, ओबीसी का 74.28 और एससी का 67, एसटी की अगर मैं बात करूंगा तो 65.88 का कट ऑफ गया था। और देखिए इस बार की अगर मैं बात करूंगा तो चंडीगढ़ rrb जोन से दो सौ सैंतालीस पोस्ट पर यह वैकेंसी आई हुई है, जिसके लिए कि अभी तक के डेटा के अनुसार देखिए साठ हज़ार सात सौ बारह कैंडिडेट ने यहाँ से फॉर्म को अप्लाई कर दिया है। पर सीट कंपटीशन अगर आप निकालोगे ना तो दो सौ बयालीस निकल करके आएगा। तो दोस्तों ये सारा मैंने आपको जानकारी दे दिया है कि कौन से rrb जोन से कुल कितने फॉर्म भरे गए हैं और पिछली बार का जो कट ऑफ है वो कितना गया है। उसके अलावा रांची और भुवनेश्वर दो ऐसे rrb जोन हैं जो कि पूरी तरीके से सेफ जोन के अंतर्गत में कंसीडर किए जाते हैं। देखिए पिछली बार की अगर मैं बात करूंगा ना तो रांची rrb जोन का जो कट ऑफ गया था यूआर कैंडिडेट का वो 63.23 नंबर का कट ऑफ गया था। वहीं पर भुवनेश्वर की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो पिछली बार का जो कट ऑफ गया था वो 67.97 का कट ऑफ गया था यूआर कैंडिडेट का। तो ये दोनों जोन जो है कहीं ना कहीं जो है सेफ जोन के अंतर्गत में कंसीडर इसे किया जा सकता है। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। देखिए अगर आपको ग्रेजुएशन लेवल का एनालिसिस पूरा चाहिए तो एक बार आप लोग कमेंट जरूर कर दीजिएगा। अगर आप लोगों ने डिमांड किया तो नेक्स्ट वीडियो जो है मैं ग्रेजुएशन लेवल का टोटल एनालिसिस को लेकर के आऊँगा, जिसके रिगार्डिंग में मैं टोटल फॉर्म फिलिंग डेटा के बारे में भी जानकारी दूंगा। उसके अलावा मैं आपको प्रीवियस ईयर का कट ऑफ के बारे में भी जानकारी दूंगा। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी फिर मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।